अभी हूँ बिहार विधानसभा में, मगर बिहार की सियासत में तीनों पार्टियों में अभी तक असमंजस वाली स्थिति है। दिल्ली से पटना और पटना से दिल्ली आने जाने का क्रम नेताओं का बना हुआ है, मगर उसके बीच कोई भी नेता जो बिहार प्रदेश के शीर्ष पर हैं उन्होंने स्पष्टता से नहीं कहे, कुछ बोल रहे हैं, उससे बच रहे हैं। मगर फिर भी अंदर खाने से ये बातें तय हो चुकी है कि नीतीश कुमार और भाजपा की गठजोड़ पक्की हो गई है। अब उसके बाद जो आरजेडी के जो कई मंत्री थे उन्होंने गाड़ी वापस करने की भी बातें आ गई है। उसके साथ ही राजद के विधायक भी यह कहते हुए नजर आए हैं कि हमारे नेता लालू प्रसाद यादव हैं, तेजस्वी यादव हैं, तो फिर नीतीश कुमार की क्या उसमें उनको कैसे माना जाए, और नीतीश कुमार तो ऐसे करते ही रहे हैं। साथ ही नीतीश कुमार के जो अदला बदली करने का जो कैरेक्टर है उसको लेकर भी राजद के विधायक ने खुलेआम कह दिया है। उसी के साथ ही जो राबड़ी देवी की राबड़ी देवी के मुंहबोले भाई सुनील सिंह हैं, उनका जिस प्रकार से कहना था कि सांप एक सपेरे एक सपेरे से वह पूछते हैं कि सांप केचुल कब छोड़ता है, तो सपेरा पूछ रहा है क्या वह वही केचुल, यानी ये सब बातें करके आखिर सुनील सिंह क्या संदेश देना चाहते हैं। वह पहले भी ट्वीट करते रहे हैं। कहा यह जाता है कि नीतीश कुमार वैसे कई लोगों से तो नाराज थे ही, मगर यह नाराजगी राजद से ज़्यादा थी या कांग्रेस से ज़्यादा थी, क्योंकि कई मर्तबा यह समझ में आया कि कांग्रेस से यह उनकी जो नाराजगी थी वह ज़्यादा थी। वह इसलिए थी क्योंकि जो आईएनडीआईए घटक दल बना था वह पहली बार जो बैठक हुआ था आज से नौ महीने पहले, आठ महीने पहले, दस महीने पहले, वह नीतीश कुमार के नेतृत्व में पटना में हुआ था। मगर जब दूसरी, तीसरी और ऐसे आगे जो सिलसिला चलते जाता है आईएनडीआईए अलायंस का, वह उसमें फिर नीतीश कुमार की तवज्जो ही नहीं घटती है। एक आध बार तो मौजूद भी नहीं रहते हैं, एक बार ऑनलाइन ही मौजूद रहते हैं। और अंततः जो मल्लिकार्जुन खड़गे को जो विपक्ष का नेता बनाया गया, उनको प्रधानमंत्री का और संयोजक जो देर से बनाया गया, उसको लेकर भी नाराजगी थी। और उसके बाद नीतीश कुमार का स्टैंड, यह भी एक बातें आई, ललन सिंह उनके विधायक को तोड़कर राजद के खेमे में ले जा रहे हैं। इसको लेकर भी कई सियासी खबरें मची एक महीने पहले, मगर उसके बाद ललन सिंह को भी जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष से छोड़कर जाना पड़ गया। उसके बाद नीतीश कुमार राष्ट्रीय अध्यक्ष बनते हैं। कहा यह जाता है कि उसी वक्त से भाजपा के साथ आने की बातों पर मुहर लग गया और भाजपा के भी प्रवक्ता यह कहते हुए खुलेआम नजर आए कि जो भी नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में लोकसभा चुनाव लड़ेंगे हम उनके साथ हैं और वह हमारे साथ हैं। तो ऐसी कई बातें हैं जो बिहार की सियासी हलचलों को बढ़ा रही है, घटा रही है। लगातार कभी कोई मांझी जी से मिलने के लिए जा रहे हैं, उनके पास चार विधायक हैं, वह एनडीए के घटक दल के काफ़ी अहम सदस्य 2020 विधानसभा के वक्त भी थे जब रिजल्ट आया था नवंबर दिसंबर में, और आज भी हैं, यानी कि तीन साल दो महीने के बाद भी उन चार विधायकों की महत्ता यह है कि उनकी महत्ता लगभग जब जोड़ते हैं विधायकों की संख्या तो फिर वह 125 के आसपास जाके रुकती है और अगर चार विधायक और रहेंगे तो जो एक दो विधायक जो जदयू की या भाजपा की इधर उधर जाने की जो खबरें और बातें हैं, उस पर मांझी के विधायक आने के बाद उस पर विराम लगता है। इस प्रकार से कहा यह जा सकता है कि नीतीश कुमार ही अगले फिर से नौवीं बार मुख्यमंत्री शपथ लेते हुए नजर आएंगे। बाकी अभी बिहार विधानसभा में खबर यह थी कि राज्यपाल यहाँ पर अपने घर से निकले हैं तो यहाँ आ सकते हैं। हमने यहाँ आकर देखने का भी प्रयास किया मगर नहीं आए। बाकी आप बने रहिए Jhakas Bharat पर, हम लगातार खबरें ला रहे हैं और सुना रहे हैं। कैमरे के पीछे Malyam kumar manglam जी हैं। बाकी धन्यवाद।